नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल Swasthya Info में। दोस्तों अगर आपको कभी मोच लग जाए तो क्या करना चाहिए, उस समय क्या क्या दोस्तों आप लोग घर में उपचार कर सकते हैं। प्राकृतिक बिल्कुल उपचार हैं जो कि आपके घर में उपस्थित हैं, उनका उपचार आपको कौन-कौन सी चीज़ों से उसका उपचार आप लोग आराम से कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों इस चीज़ को हम बताते हैं। तो वीडियो को लास्ट तक और एंड तक देखते रहिए। ए टू जेड दोस्तों बहुत ही सरल नुस्खा है, इसका आपको प्रयोग करना है। दोस्तों अगर आपको मोच लग जाए तो दोस्तों प्राकृतिक चिकित्सा के उपचार के लिए दोस्तों आपको सबसे पहले रोगी दोस्तों रोगी को अपने शरीर के मोचग्रस्त भाग पर तेल की मालिश करनी चाहिए दोस्तों। उसके बाद मोच से पीड़ित रोगी को दोस्तों अधिक से अधिक आराम करना चाहिए दोस्तों। और दोस्तों मैं बताता चलूँ दोस्तों कि वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करना और दोस्तों जो है चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि ऐसी हेल्थ से जुड़ी वीडियो लेकर आते रहते हैं। दोस्तों शरीर के मोच से ग्रस्त भाग पर आधे घंटे के लिए बर्फ लगानी चाहिए तथा यह क्रिया हर दो घंटे में दोस्तों आपको दोहरानी होगी, मतलब दो दो घंटे बाद आपको बर्फ लगाना होगा। इससे रोगी को दोस्तों बहुत लाभ मिलता है। रोगी को अपने शरीर के मोचग्रस्त भाग को दोस्तों ठंडी पट्टी से दोस्तों जो है सेक मतलब लेपना चाहिए, उस पर ठंडी पट्टी लगाना चाहिए दोस्तों। और दोस्तों जिसके फलस्वरूप रक्त वाहिकाएं आपकी सिकुड़ जाती है और उसमें खून प्रवाह रुक जाता है। और दोस्तों रक्त वाहिकाओं जो है हमारी सिकुड़ने के कारण दोस्तों उसमें सूजन कम हो जाती है, जो जहाँ पर मोच आई रहती है उसमें सूजन कम हो जाती है और दोस्तों जो है मोच ठीक होने लगती है धीरे धीरे। रोगी को दोस्तों अपने जो है मोच वाले भाग को ऊपर उठाकर रखना है, जिससे सूजन दोस्तों कम होती है। तो दोस्तों ये कुछ थे घरेलू उपाय, आप इनका अगर प्रयोग करते हैं तो आपकी मोच बहुत जल्द आराम मिलेगा। और दोस्तों आपको मोच पर कुछ ट्यूब जैसे दोस्तों जो है बहुत ट्यूब दोस्तों आप जो है आते हैं उसको आप मालिश कर सकते हैं फ्रेंड। तो दोस्तों ये थे कुछ आसान घरेलू नुस्खे। तो अगर पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि ऐसी हेल्थ से जुड़ी वीडियो आपके लिए लेकर आते रहते हैं फ्रेंड्स।